प्यारे चात्रों, आज हम Surface Mounted Devices का अध्यन करेंगे ऐसी devices जिनको PCB के Surface या प्रस्ट पर रख कर शोल्डर के ज़ता है उन्हें हम Surface Mounted Devices या SMD कहते हैं Electronics उद्योक्ज में 1980 के दसक में इनका प्रयोक या पर्चलन प्रारम हुआ ये स्वेतर निर्मान जिदान पर कारे करती है इसके कारण इनका उद्पातन बढ़ता है और Devices का अकार छोटा यह इनमें कम पदार थी जोने कारण इनके मुले में कमी आती है Devices लगू रूप में होती है तथा अलकी होती है और विश्वेशन यह भी होती है इनमें पूर्व में बताया Components को सीधा ही PCB की Surface पर शोल्डर कर जाता है इसलिए इने Surface Mounted Devices भी करते हैं यहां पर सोल्डर किया हुआ है PCB की सत्य पर दूसरी रभ यहां भी सोल्डर किया हुआ लीड को यह चीप लीड है इसका नाम है प्रश्ट चडित टक्निक या SMD टेक्निक नीचे Pin Through Hole टेक्निक दर्साई है इसमें दिख रहा है PCB के आर पार छिद्र कर यानि होल कर Conductor लाइन से इन लीड को सोल्डर द्वारा सोल्डर किया हुआ है यह दोनों तरफ दिखा रखा है इसलिए यहां पर Conductor Lead Hole में से पास करके PCB पर सोल्डर कर रखा है जबकि यहां पर ऐसा नहीं है यह Surface पर सतय पर सोल्डर किया है यह Hole में से पास करने के लिए पास कर सोल्डर किया हुआ है तो दोनों में यह difference है यह Pass process है साथ ही छोटे components का आकार देकर कम जगे में और विश्वशनिये Components की डिजाइन AJ SMD के रूप में कर सकते हैं इनकी Types बताएगी है SMD Active Type SMD Passive SMD Discratch SMD Integrated SMD Active SMD उन्हें कैसे हैं जिनमें अपनी मूल विशेशताएं कुछ समय के बाद बदल जाती है Passive SMD उन SMD या Devices वो कहते हैं जिनकी मूल विशेशताएं नहीं बदलती है Discret SMD में Diver Trance आदी Discret devices आद यूज होती है और यह Devices अपनी मूल विशेशताओं का त्याग नहीं करती यानि इनमें कोई बदलाव नहीं होता है जैसा कि Passive devices में होता है जैसे Passive devices में भी इस प्रकार का मूल विशेशताओं बदलाव नहीं होता है इन्टेग्रेटेडड़ विशेशताओं विशेशताओं में बदलाव नहीं होता है इन्टेग्रेटेड़ SMD वह SMD हैं जिनमें ICS का यूज होता है और ICS को AJ सर्फेस मांट वैसेश के रूप में प्रयोग किया जाता है सर्फेस विबन प्रकार के जो वो कमपोनेंट्स हैं उनको है जो SMD के रूप में डालने के लिए यहां पर बताया रखा है जैसे रजिस्टर है कपेस्टर है डायोड़ टाइस्टर है और ICS हैं तो सवरव पर्थम सर्फेस मांटेट रजिस्टर इसके तीन बाग होते हैं रजिस्टर के का करती है इन दो टर्मिनल्स के बीच में यह दिखा रखा हम रखा अल्का सा फिलम यह रजिस्टर का काम करती है इन दो टर्मिनल्स के बीच में इसी का एक क्रोस्ट्रेक्शन एरिया दिखा रखा है यह लाइन जो डैस डैस दिखा रहिए यह देज़िस्टिव फिलम है दोनों दोरफ यह complete पैकिंग दिखा रखी एक तुम्त यहां पर इस तीरे पर और एक दूसरी इस तीरे पर यह जो कंपलीट है यह एक्ट पर काम करते हैं और बीच में यह प्रोटेक्टीव ग्लास सीट या कोटिंग की हुई होती है यहां पर इस र्जिस्टीफिल्म के जस्ट नीचे के पास करते हुए यहां पर सेरेमिक सब्स्टेट का पार्ट लेपित किया होता है जो इसको कुछ एक एक्टोड के या टर्मिनल के बीच में रजिस्ट एसे एसमडी रेश्टर है उनका मान दस ओम से 10 मेगाम तक होता है शक्ति यानि पावर रेटिंग इनकी संग्रण की शमता वन बटा 16 वाट से 1 बटा 4 वाट तक होता है आगे कैपस्टर टाइप SMD यानि सर्क्रेस माउंटेट कैपस्टर इनमे समाना अंदर प्लेटों के बीच में डाइलेक्टिक मेटेल को रख कर बना जाता है इसमें विविन प्लेटे होती है जो इंटरलीवड डाइलेक्टिक के साथ रखी होती है जैसा कि इस चितर में दरसाया हूआ है एक और आए यह है यह 1 2 3 4 एसे प्लेटे रखी हूँ है और यह बड़ी वाले प्लेट मान लिजी इलेक्टोंड है तो यह चोटे वाले यह बीच में बड़े वाले डायलेक्टिक मेट्रेल है तो नीचे जो दिरखा यह एजे इलेक्टोड है और आप यह मान लिजिए कि एक प्लेट अगर मेटल की है तो दूसरी नीचे डायलेक्टिक या कूचालक की प्लेट है फिर उसके नीचे फिर वापस इलेक्टोड की प्लेट है फिर वापस डाइलेक्टिक प्लेट इस तरह वन वाईवन एलेक्टरोड यानि मैटलिक एलेक्टरोड और कूचलक डाइलेक्ट्रिक मैट्रियल बधर होता है और उनको कर जाता है इन दौनों फॉक्टरोड के बीच में एक यहां पर जोगा। के रुपने दिखा रहा का दूसरा पीछे की साइड में और उपर एक सेरिमिक सबस्टेट की कोटिंग की हुई है इसको प्रोटक्शन देने के लिए ये SMD-type capacitor दो प्रकार के संबव हैं Polarized और non-plorized पोलराइज अदिन में positive and negative terminal होते हैं और non-plorized में positive and negative terminal का शिधानत नहीं होता है इनकी range 1 pf यहांने pico fad से लिएकर 1 micro fad तक होती है और इनकी capacitance कमान 3 micro fad 5 Magrofaird या 7 Magrofaird से 50 Magrofaird के मद्द भी हो सकता है इनका निर्मान करने के लिए पदार्थ यूज जाता है वो ceramic या aluminum या tantalum metal को यूज किया जाता है इनका adjustment बार बार नहीं होता है इन्हें एक बार ही यूज किया जाता है PCP पे फिर इन में कोई चेंज नहीं किया जा सकता तोलेंज इनकी प्लस माइनस 5% होती है सर्फेस माउंटेड डायोड ये दो प्रकार के होते हैं मैटल इलेक्ट्रोनिक मैटल इलेक्टोड सर्फेस सर्फेस एंड सेकेंड स्माल आउटलाइन डायोड जैसा कि चितर में दर्शा रखा है एक डायोड के पैकिंग दिखा रखी है इसमें ये दो टर्मिनल दे रहां कि एक और दो और सेकेंड इदर एक टर्मिनल और दे रहा है तो यह एक आयताकार पैकिंग रोप में एक डायोड से है और इसके दो टर्मिनल एक्टिव होगा एक टर्मिनल नांन कonnaissance वाली स्दिति में रहेगा जैसा कि इस चित्र में रिखा 1 और 2 कonnaissance वाली स्दिति में टो no connection 3 होगा तो यह एक two diode array का चित्र दिया हुआ है जिसमें one two active position में और three non active यानी non connection वाली स्थित्ति में होगा यह diodes के अलग-अलग position दे रखी यहाँ पर विपरी दिशा में है यहाँ पर भी विपरी दिशा में है यानि यहाँ पर positive terminal आपस में जुड़े हैं आपस में और यहाँ पर positive and negative terminal बीच में से आपस में जुड़े हुए हैं तो इतीन प्रकास से इन डायोड अरे को त्यार कर SMD डायोड्स त्यार कि जा सकते हैं surface mounted transistor जैसा कि आपको पता है इसमें bass collector emitter होते हैं तो उनको तीन टर्मिनल होते हैं तीन तर्मिनल यहाँ दिखा भी रखें एक दो और तीन अगर यह बैस है तो यह दो electrode और emitter का रूप में काम करेंगा यह lead configuration के रूप में discate small outline transistor के रूप में इनको बनाया जाता है यह बियाकार में आईताकार होते हैं surface mounted ICS इन में तीन प्रकार के संभव है स्माल आउट लाइन इंटेग्रेटेड ग्रांड सर्किट्स सेकेंड प्लास्टिक लीडेड चिप केरियर और PLCC थर्ड लेड लेस स्वरी लीड लेस सेरेमिक चिप केरियर यानि LCCC SMD के लाब यह आकार में छोटे होते हैं और PCB के दोनों तरफ इनको माउंट कर शोल्डर किया जा सकता है आकार इनका आयताकार होता है प्रोडक्शन एक्तु कम पदार्थ का यूज होता है इसलिए इनका प्राइस कम बढ़ता है SMD की आनिया यह चोटे आकार के कारण एसेमल करने में प्रेशानी होती है SMD का वर्जन कई कंपोनेंट्स के लिए संभव नहीं है यानि कई कंपोनेंट्स SMD के रूप में नहीं बनाए जा सकते SMD के उप्योग यह खास तोर से रेडियो में डिस्क ड्राइव में कप्लिंग कैपेस्टर में इलेक्ट्रोनिक टैलीफोन में कैलकुलेटर में स्मूथिंग कैपेस्टर में SMD का परियोग किया जाता है थैंक्यू